Namaste car, और आज हम खड़े हैं French compact sport utility vehicle के सामने, जिसका नाम है Renault Duster. दो हज़ार नौ में लॉन्च हुई थी और ये फर्स्ट जनरेशन ही आप देख रहे हैं। Petrol, Diesel और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आती है। शुरू होती है एट लाख से और टॉप मॉडल की कीमत है थर्टीन लाख रुपीस। ये top model R X Z आप देख रहे हैं, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, Petrol और Diesel दोनों में आएगा। दो हज़ार तेरह की Indian car of the year रह चुकी है Duster. दो हज़ार सत्रह में Second generation Duster लॉन्च हो गई है। अब let's see वो India कब आएगी। और ये है hawk eye cluster headlamp. Originally Duster Romania के डाचिया कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो रेनॉ की ही कंपनी है, इसलिए डाचिया Duster भी कहते हैं। Nissan Terrano भी Renault Duster ही है। Duster का pickup truck version Duster Oroch भी आता है, बट वो India में अवेलेबल नहीं है। Petrol में twelve hundred C C, sixteen hundred C C, two thousand C C और एल पी जी वेरिएंट्स भी आते हैं, वो भी India में अवेलेबल नहीं है। डाचिया के बी जीरो प्लेटफॉर्म पर बनी है Duster, जिस पे डाचिया लोगन और रेनॉ कैप्चर भी बने हैं। फोर पॉइंट थ्री मीटर लेंथ है, one point seven metre height है, two hundred five M M ground clearance है। और ये हैं सिक्सटीन इंच के एलॉय व्हील्स, स्टील व्हील्स का भी ऑप्शन है। आगे डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। फ्रंट व्हील ड्राइव है, ऑल व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन आता है Duster में। और ये kayak roof rails. Romania, India, Brazil, Colombia, Russia और इंडोनेशिया में असेंबली होती है Duster की। सेफ्टी के लिए यूरो एनकैप ने पाँच में से तीन स्टार दिए हैं Duster को। Waterfall L E D tail lamps मिलेंगे। Dakar rally, ice racing championship, Pikes Peak और कई मोटर स्पोर्ट इवेंट्स में रेस करती है Duster. पाइक्स पीक रेस के लिए तो आठ सौ पचास हॉर्स पावर की Duster No limit बनाई गई थी। वाइट कलर आप देख रहे हैं, red, silver, bronze, brown, grey और ऑरेंज का भी ऑप्शन है। दो साल या पचास हज़ार किलोमीटर की वारंटी है। सेफ्टी के अंदर दो airbags, Bosch eight point one A B S, E B D, emergency brake assist, stability control, engine immobiliser, centre locking, hill start assist, reverse parking camera, rapid deceleration warning, speed sensitive door lock और इम्पैक्ट सेंसिंग डोर अनलॉक मिलेंगे। आइए पीछे का बूट खोलते हैं। तो यहाँ आपको मिलती है चार सौ पचहत्तर लीटर की बूट स्पेस। सीट्स फोल्ड करने पर एक हज़ार चौंसठ लीटर की स्पेस बन जाएगी। ये टूल किट, और इसके नीचे कुछ नहीं है। स्पेयर व्हील यहाँ नीचे आएगा, यहाँ पर अभी स्पेयर व्हील भी यहाँ पर से निकाल दिया है।
आइए पीछे का पैसेंजर साइड डोर खोल कर देखते हैं। तो यहाँ पर डोर पे Fabric फिनिश है। चार स्पीकर्स का म्यूजिक सिस्टम मिलेगा डस्टर में। ये स्पीकर है यहाँ पे, पावर विंडो के कंट्रोल्स, Fabric फिनिश और ऐसे दिखती हैं पीछे की सीट्स। Fabric अपॉल्स्ट्री मिलेगी। सीट के पीछे पॉकेट्स दी गई हैं। सनरूफ नहीं आती है डस्टर में। ये Fabric की फिनिश, तीन हेडरेस्ट मिलेंगे। आर्म रेस्ट पे दो कप होल्डर्स हैं। और ऐसा दिखता है फ्रंट का डैशबोर्ड। सॉफ्ट टच डैशबोर्ड है, थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील है। और ये रीडिंग लाइट दी गई है यहाँ पे, एक इस तरफ भी दे रखी है। आइए अब ड्राइवर साइड डोर खोल कर देखते हैं। यहाँ पर भी नीचे बॉटल होल्डर, काफ़ी स्पेस दी गई है। पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं, Fabric फिनिश, पावर विंडो के कंट्रोल्स, स्पीकर और ऐसे दिखती हैं आगे की seats. Eight way adjustable driver seat मिलेगी लंबर सपोर्ट के साथ। और ये फ्यूल लिड खोलने का लीवर, ये एसी वेंट, ये लाइट के कंट्रोल्स हैं, पैडल्स और ये है टिल्ट एडजस्टेबल पावर स्टीयरिंग। पीछे बॉटल होल्डर दिया गया है, हैंड ब्रेक, ये आर्म रेस्ट है। और ये है five speed manual transmission, six speed और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन है। आगे दो ग्लास होल्डर्स हैं, चार्जिंग पोर्ट है, इको मोड है ऑप्शन है बेहतर एवरेज के लिए। और ये है automatic climate control A C heater के साथ। और ये है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट। ऑन कर लेते हैं कार को। ये है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट, सपोर्ट करेगा radio, F M, Bluetooth, U S B, aux, voice recognition और जी पी एस सैटेलाइट navigation. दो ए सी वेंट्स हैं, यहाँ पर भी काफ़ी स्पेस दी गई है कुछ ना कुछ रखने के लिए। ये Bluetooth setting, display settings, audio settings ये नेविगेशन, ये डस्टर का लोगो है यहाँ पे और लाइट के साथ मिलेगा ग्लो बॉक्स। और ये passenger side vanity mirror, rear view mirror, reading light दी गई है यहाँ पे। ड्राइवर साइड नहीं मिलेगा वैनिटी मिरर। और ये है थ्री स्पोक पावर स्टीयरिंग, ये क्रूज कंट्रोल, ये वाइपर के कंट्रोल्स हैं, ये लाइट के कंट्रोल्स और ये है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। साइड में Multi इंफॉर्मेशन डिस्प्ले है जो दिखाएगा एवरेज, रेंज, एवरेज स्पीड और आउटसाइड टेम्परेचर। आइए फ्रंट का बोनेट खोलते हैं और देखते हैं inline four cylinder fifteen hundred C C D C I diesel engine, eighty five P S power है, two hundred N M torque है, नाइनटीन का एवरेज मिलेगा फिफ्टी लीटर के फ्यूल टैंक से। Diesel में एक और inline four cylinder fifteen hundred C C D C I engine आएगा, उसकी होगी one hundred ten P S power, two forty five N M torque और वो भी नाइनटीन का एवरेज देगा। Petrol में inline four cylinder fifteen hundred C C H four K engine आएगा, उसकी होगी one hundred six P S power, one forty two N M torque और वो देगा थर्टीन का एवरेज। Diesel इंजन आपको देगा नाइनटीन का एवरेज। तो कैसी लगी आपको Renault Duster, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.